और चलिए अब बात कर लेते हैं पहाडों की जिस तरहा से यहां लगातार भारी बारश हो रही है शिमला की आपको तस्वीर दिखाएंगे जहां लेंड स्लाइट से बारी तबाही देखने को मिल रही है समर हिल में शिव मंदे पर चटान गिरने से पांच की मौत हो गई है और अब भी खबर या रही है कि 20 से 25 लोग जो हैं वो दबे हो सकते हैं रेस्क्यू आपरेशन लगातार जारी है 20 से 25 लोग फसे हुए हैं पर पहुँच कर सीम और राजयपाल ने जायजा भी लिया है तो शिम्ला में भारी लेंड स्लाइट पांच लोगों की मौत हो गई है सीम सुखू भी खुद मौकाई वार्दात पर पहुचे जहां पर लैंड स्लाइट हुआ है मौके पर पहुचकर सिती का जायसा लिया और अभी भी रेस्क्यू आपरेशन लगातार चल रहा है वहीं प्रियांका गांधिनों ने भी शिम्ला में लैंड स्लाइट से हुई मौत को लेकर दुख जताया है देखी तस्वीरे सामते आई है किस तरह से सीम सुखू मौके पर पहुचे जहां इस वक्त रेस्क्यू आपरेशन चल रहा है सिती का जाइसा लिया है हर संफब मदद का भरोसा दिया है दूसरी तरफ लगातार जो रिस्क्यू आपरेशन है वह युदसर पर चल रहा है क्योंकि मलबा ज्यादा होने की वज़ा से लोगों को निकालने में बेहत दिक्कते आ रहे हैं काफी लोगों की संख्या यहां बताई जा रही है 20 से 25 लोगों के दवे होने की ख़वर है हमारा प्रियास है सैना दवारा पुलिस दवारा एंडी आरफ की टीम दवारा की जो दवेवे लोगों में से कुछ जिंदियों को बचाया जा सके इस वार की बारिश ने पिछले 24 घंटे में ऐसा कहर बरपाया है पिछली वार की जो आपदा थी उसने हमारी संपत्ती और संपता को बहुत जादा नुकसान पचाया था पर जिंदगियां को कम नुकसान हुआ था पर अभी तक मुझे जो लगता है कि इस बार काफी जिंदगियां काफी जाने हमें चोड़ कर चलीगी हैं अब इस आपदा की किसी कुई नहीं था कि ये भी इस्तिती हो जाएगी लेकिन बादल फटने के नाते ये इस्तिती हो गई है फिर भी प्रसासन पूरी तोर पर लगा हुआ है और मैं समझता हूँ कि जहां जहां भी घटने घट रहे हैं प्रसासन तौरित गति से ओपर के मार्ग भी खुलवा रहा है और आपदा पर लोगों को राहत भी देने का प्रिप्त कर रहा है इतनी बड़ी आपदा हिमाचल ने कभी नहीं देखी होगी जो इस बार चल रही है लेकिन उसके बावजूद में प्रसासन ततपरता के साथ लगकर के उसको कार्ज कर रहा है और चलिसी की साथ बक्तूर से लेक्शोर से ब्रेक का दिखते रहेगा नियूस 24